नमस्कार, मेरा नाम डक्टर जितेन पांडे है और मैं उत्राकन मुक्त विशिद्याले के कम्प्यूटर साइंस डिपार्टमेंट में असिस्टन प्रोफिसर की रूप में कारियर रत हूँ आज हम चर्चा करेंगे जनरेशन्स आफ कम्प्यूटर के बारे में इस लेक्चर को देखने और सुनने के बाद आप कम्प्यूटर के विकास के क्रम में कम्प्यूटर की प्रत्येक पीडी में इस्तमाल होने वाली टेक्नलोजी का वर्णन कर पाएंगे इसके अतिरिक आप अपनी आवशक्ताओं के अनुसार विभिन प्रकार के कम्प्यूटर सिस्टम्स का मुल्यांकन कर पाएंगे कम्प्यूटर के शुरुवाती दौर में आज की तरह कम्प्यूटर नहीं थे शुरुवात में बहुत बड़े, भारी और महेंगे कम्प्यूटर हुआ करते थे समय के हिसाब से कम्प्यूटर में कहीं बदला हुए इन बदलावों से कम्प्यूटर की नई पीडियों का जन्म होने लगा हर PD के बाद computer के आकार प्रकार, कारिप्लनाली इवं कारिक्षमता में भी सुधार हुए तब जाकर आज के समय का computer का निर्मान हुआ computer के इसी काल चकर को अलग-अलग पीडियों में बाटा गया है जो इस प्रकार है हम चर्चा की शुरुवात first generation of computer से करेंगे computer की प्रथम PD की शुरुवात 1940 से 1950 के बीच की मानी जाती है इन शुरुवाती computer में विशाल vacuum tube शामिल थे जो की light के बल्ब के समान थे इनका मुख्य उद्देश transmission के लिए कमजोर संकीतों को मजबूत करना था ये vacuum tube स्विच के रूप में बिजली के त्वरित प्रभाक्यों शुरू और बन करने के कारी करते थे स्विच की दो position on और off machine language के 0 और 1 की अवधाना पर आधारित थी on और off की combination ने एक प्रकार की machine language का निर्मान किया जिसका इस्तमाल information processing के लिए किया जा सकता था पहला computer जिसका नाम Mark 1 था इतना बड़ा था कि उसे रखने के लिए कि स्टीडियम के बराबर की जगह की आवशक्ता थी कहा जाता है इसको बनाने के लिए 500 मील से अधिक तार का इस्तमाल किया गया था अपने समय के हिसाब से ये computer बहुत powerful था और उस समय जिन mathematical problems को normally हल करने के लिए 40 घंटे लगते थे Mark 1 उन्हें 20 सेकंड में हल कर देता था इसका उपयोग द्यूतिय विश्विध्यों के दौरान यूएस नेवी दौरा strategic military mathematical problems को हल करने के लिए किया गया विज्ञानिकों ने इस computer का इस्तेमाल मौसम के pattern का अनुमान लगाने हवाई जाज के design में समस्याओं का विसलेशन करने के लिए जैसे कारियों के लिए किया प्रथम PD का अगला computer है ENIAC अर्थार electronic numerical integrator and computer जो की Mark 1 का advanced version है इसकी processing speed Mark 1 से लगभग 1000 गुना जादा थी ENIAC लगभग 80 feet लंबा और 3 feet चौड़ा था और इसमें लगभग 18,000 vacuum tube का इस्तेमाल किया गया दुरभाग्यवश vacuum tube बहुत गर्म होती थी और इनको ठंडा रखने के लिए air condition room की आवशकता होती थी जिसमें बहुत बिजली खर्च होती थी इसके अलावा यह tube अक्सर खराब हो जाती थी जिन्हें अक्सर बदलने की जरूरत पड़ती थी अतहर इनका उप्योग और अनुरुक्षन बहुत महेंगा था ENIAC के बाद प्रथम PD का अगला computer UNIWAC अर्थाद Universal Automatic Computer था प्रथम PD के computer में data को store करने के लिए magnetic drum का इस्तमाल किया जाता था computer की दूसरी PD की शुरुवात 1950 से 1960 के बीच की मानी जाती है दूसरी PD के computer में vacuum tube की जगह transistor ने ले ली थी जो की vacuum tube के मुकाबले आकार में कई गुना छोटा होता है इसके इस्तमाल से computer का अकार बहुत छोटा हो गया इसके अलावा transistor vacuum tube के तुलना में बहुत सस्ता था गर्मी उत्सरजित नहीं करता था तथा vacuum tube के तुलना में खराब बेकम होता था अंतरिक श्यात्रा को संभव बनाने के लिए दूसरी PD के computer का इस्तमाल हुआ जैसे photon, Algol और COBOL का इस्तमाल होता था जो की किसी natural language की तरह थी तथा जो छोटे अंग्रेजी शब्दों जैसे add, subtract, multiply आदिका प्रियोग करती थी इस PD के computer में hardware, even software को develop किया गया जिसके अकारण प्रोग्राम को store और retrieve करना संभव हो पाया computer की तीसरी PD की शुरुआत 1960 से 1970 के बीच की मान जाती है यहां आते आते transistor की जगें integrated circuit यानी IC ने ले ली Silicon की एक चिप में लाखों छोटे transistor को एकिकरत कर IC का निर्मान किया गया और इस प्रकार computer का आकार बहुत छोटा हो गया तथा इन computer की calculation speed माइक्रो सेकिंड से नैनो सेकिंड तक आ गई इसके अतिरिक्त computer की कारीशंता में कई गुना वृद्धी हुई तथा कीमत भी बहुत कम हुए इस PD के दौरान नए input और output devices का निर्मान किया गया था keyboard, monitor और mouse ने computer को अधिक user friendly बनाया एक main fin computer में data को input करने के लिए पंच काट के विशाल धेर की अवशक्ता को समाप्त कर दिया इसके अतिरिक्त computer के output को computer की विशाल screen पर पढ़ा जा सकता था तथा जरूरत पढ़ने पर कागज में print भी किया जा सकता था computer की चौथी PD की शुरुआत 1970 से 1980 के मध्धी की मानी जाती है चौथी PD की computer में silicon chip का आकार घट कर एक pencil eraser के आकार के बराबर हो गया चब कि इसकी कारी शमता में कई गुना इजाफा हुआ microprocessor चौथी PD के computer में आने लगे थे इससे computer के आकार एवं दाम कम हो गया और कारी शमता बढ़ गई microprocessor एक ऐसा digital electronic device है जिसमें लाखों transistor को integrated circuit या IC के रूप में प्रियोग कर तैयार किया जाता है इससे computer के central processing unit की तरह भी काम लिया जाता है integrated circuit के अविश्कार से ही आगे चल कर microprocessor के निर्मान का रास्ता खुला microprocessor के आस्तिक्तों में आने से पूरु CPU अलग-अलग electronic components को जोड़ कर बनाये जाते थे जो की size में बड़ा होता था तथा उसकी processing speed भी कम होती थी इस generation के computer के magnetic disk की जगे semiconductor memory ने ले ली साथ ही उच गती वाली network का विकास हुआ जिनने आप LAN और WAN के नाम से जानते हैं operating system के रूप में users का परिशे पहली बार MS-DOS से हुआ साथ ही कुछ समय बाद Microsoft Windows भी computer में आने लगी जिसकी वज़े से multimedia का प्रिचलन प्रारंभ हुआ इसी समय सी भाषा का भी विकास हुआ जिसने प्रोग्रामिंग करना और आसान हुआ इस PD के दौरान चिप निर्माता कंपनी Intel द्वारा Silicon Chip टक्नीक का इस्तमाल किया गया था IBM के साथ साजिदारी में Intel ने पहले micro computer या personal computer का निर्मान किया कुछ साल बाद Apple ने Motorola के साथ मिलकर Intel की प्रतिस परदा करने के लिए Macintosh पेश किया इस अविधी के दौरान नई एवं programming करने की दृष्टी से सहरल computer languages जैसे Pascal C आधी विक्सित हुई इसके अतिरिक compiler का विकास हुआ जिसकी मदद से प्रोग्राम को lower level language से रुपांतरित किया जा सकता था इसी दौरान Unix operating system भी विक्सित किया गया computer की पाँचवी PD की शुरुवार 1980 के मध्य से 1990 के बीच कीमानी जाती है इस PD का लक्ष उन उपकरणों को विक्सित करना था जो मनिष्ट से उसकी प्रकर्तिक भाषा जैसे हिंदी अंग्रेजी आदी में आदेश प्राप्त कर मनिष्ट के समान अपने बुद्धी विवेक से कारिसंबादित कर सके इसके अतिरिक यह कम्प्यूटर अपने आप सीखने एवन स्वयम का प्रबंधन करने में सक्षम है इन कम्प्यूटरों की विशेष्टा है कि एक कम्प्यूटर में सैक्लों प्रोसेसर एक सांथ एक ही प्रोग्राम के विभिन ब्लॉक्स पर काम करने में सक्षम है इसे parallel processing कहा जाता है और इसका इस्तमाल computer और user के बीच user की natural language में communication के लिए होता है artificial intelligence या AI भाषाओं के रूप में इस्तमाल की जाने वाली कई programming भाषाओं जैसे prolog और lisp विक्सित की गई ultra large scale integration, optical disk जैसी चीज़ों का प्रयोग इस PD में किया जाने लगा जिससे कम से कम जगह में अधिक से अधिक data store किया जाना संभव हो पाया internet, email, worldwide web का विकास भी इसी दोरान हुआ computer की शटी PD की शुरुआत 1990 के मध्ध के बाद से मानी जाती है इस युग में computer एवं video games की शुरुआत हुई क्योंकि 1998 के आसपास बहुत लोग प्रिये हुए Nintendo GameCube, Sony PlayStation 2 और Microsoft के Xbox को सभी उम्रे के खेल प्रेमियों दोरा हाथो हाथ लिया गया computer की weapon generation में इस्तमाल होने वाली technology को इस diagram के माधियम से प्रदर्शित किया गया इस lecture में हमने जाना कि computer के विकास के क्रम में इसके design और technology में क्या-क्या बदलाव आए अगले lecture में हम computer के विभिन प्रकारों के बारे में चर्चा करेंगे धन्यवाद